Hello students, DoubtHut channel में आपका स्वागत है। आज हम करेंगे प्रश्नावली छः दशमलव तीन। प्रश्न संख्या तीन है, बार बार घटाने की विधि से सौ और एक सौ उनहत्तर का वर्गमूल ज्ञात कीजिए। हमें सौ का और एक सौ उनहत्तर का वर्गमूल ज्ञात करना है बार बार घटाने की विधि से। तो कैसे करेंगे देखिए बच्चों, हमने पीछे किया था कि लगातार जो विषम संख्याएं होती हैं उनका जोड़ होता है n का वर्ग। पीछे हमने किया था कि लगातार विषम संख्याओं का योग, प्रथम लगातार विषम संख्याओं का योग था n का वर्ग, n का वर्ग। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इनमें से बारी बारी से विषम संख्याओं को घटाते चलेंगे। सबसे पहले सौ में से घटाएंगे, विषम संख्या होती है एक, एक से शुरू होती है, यह आएगा निन्यानवे। फिर हम निन्यानवे में से घटाएंगे अगली विषम संख्या तीन, छियानवे। फिर छियानवे में से घटाओ अगली विषम संख्या पाँच, इक्यानवे। इक्यानवे में से घटाएंगे अगली विषम संख्या पाँच के बाद सात, ये बचेगा हमारे पास चौरासी। फिर चौरासी में से घटाओ नौ, सात के बाद आएगी विषम संख्या नौ, ये बचेगा हमारे पास पिचहत्तर। फिर पिचहत्तर में से घटाओ ग्यारह, ये बचेगा हमारे पास चौंसठ। फिर चौंसठ में से घटाएंगे हम तेरह, ये बचेगा हमारे पास इक्यावन। फिर इक्यावन में से घटाएंगे पंद्रह, तेरह के बाद विषम संख्या होगी पंद्रह, ये बचेगा हमारे पास छत्तीस। फिर छत्तीस में से घटाएंगे सत्रह, ये बचेगा उन्नीस। फिर उन्नीस में से घटाएंगे उन्नीस, क्योंकि सत्रह के बाद आएगी विषम संख्या उन्नीस, फिर आएगा ज़ीरो। अब ज़ीरो पे जाके ये ख़त्म हो गई, अब इससे आगे हम जा सकते। अब गिन लेंगे कि कितनी बार घटाने पर ज़ीरो आया है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। दस बार घटाने पर ज़ीरो आया है, तो हमारा जो सौ है उसका वर्गमूल हो जाएगा दस। ये हमारा आंसर होगा।
एक सौ उनहत्तर को लेते हैं, एक घटाएंगे पहले एक सौ अड़सठ, एक सौ अड़सठ में से तीन घटाएंगे एक सौ पैंसठ, फिर एक सौ पैंसठ में से घटाएंगे पाँच, एक सौ साठ, एक सौ साठ में से घटेगा फिर सात, एक सौ तिरपन, एक सौ तिरपन में से घटाएंगे नौ, ये हमारे पास आएगा एक सौ चवालीस, फिर एक सौ चवालीस में से घटाएंगे ग्यारह, एक सौ तैंतीस, एक सौ तैंतीस में से घटाएंगे तेरह, एक सौ बीस, फिर एक सौ बीस में से घटाएंगे पंद्रह, एक सौ पाँच, फिर एक सौ पाँच में से घटाएंगे सत्रह, ये बचेगा हमारे पास अट्ठासी, फिर हम अट्ठासी में से घटाएंगे उन्नीस, सत्रह के बाद आएगा उन्नीस, ये बचेगा उनहत्तर, उनहत्तर में से घटाएंगे इक्कीस, ये बचेगा अड़तालीस, फिर अड़तालीस में से घटाएंगे तेईस, ये बचेगा पच्चीस, फिर पच्चीस में से घटाएंगे पच्चीस, तेईस के बाद आएगी विषम संख्या पच्चीस, ये हो जाएगा ज़ीरो। अब देखो कितनी बार घटाने पर ज़ीरो आया है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, तो यहाँ पर एक सौ उनहत्तर का जो वर्गमूल होगा वो हो जाएगा तेरह। इस तरह से आप इसको निकाल सकते हैं। विषम संख्याओं को में लगातार विषम संख्याओं को इसके अंदर से घटाते जाना है।